सो आइडली बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो हमें समझना है आज वो ये है कि बॉटम्स और पीक्स कोई भी प्रिडिक्ट नहीं कर सकता, चाहे वो मार्केट मेकर हो, यानी कि जो मार्केट को चलाता है या जो लोग चलाते हैं या जो बिगीज चलाते हैं, या कोई भी ऐसा पर्सन जिसको फर्स्ट इंफॉर्मेशन हो किसी से पहले भी, तब भी वो मार्केट का पीक या बॉटम को प्रिडिक्ट नहीं कर सकता। ये तो पक्का ट्रुथ है, इसमें कोई डिनाइल नहीं। मगर अगर आप पीक्स या बॉटम्स को प्रिडिक्ट नहीं कर सकते तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको मार्केट समझ नहीं आ सकती, क्योंकि मार्केट में जो समझने वाली चीज है वो पीक्स एंड बॉटम्स नहीं है। मार्केट्स में समझने वाली चीज है कि ये जो जोन है, ये जोन बाइंग जोन है या सेलिंग जोन है। क्योंकि बाइंग जोन एक होता है बाइंग जहाँ से शुरू वाली जोन होती है, यानी कि बाइंग स्टार्ट जोन बोलते हैं उसको, और एक होती है बाइंग जहाँ पे खत्म हो रही होती है, यानी कि वहाँ पे प्रॉफिट बुक करना होता है, जिसको हम बोलते हैं बाइंग मैच्योरिंग जोन या बाइंग मैच्योर्ड जोन। ऐसे ही सेलिंग शुरू होने की एक जोन होती है जिसको हम बोलते हैं selling start zone. And similarly selling एक जगह जाके मैच्योर्ड होती है, यानी कि वहाँ पे हमें सेलिंग वाली सारी पोजीशन को खत्म कर देना चाहिए, जिसको हम बोलते हैं selling matured zone. But obvious है, buying zones, selling zones, buying start कहाँ से है, बाइंग मैच्योर्ड कहाँ पे हो रही है, सेलिंग स्टार्ट कहाँ से हो रही है, सेलिंग मैच्योर्ड कहाँ पे हो रही है, ये हम Portfolio Education Services में सीख ही रहे और धीरे धीरे करके आपको ये सब समझ आने लग ही रहा है। जो जो ऑलरेडी जिनको सिक्स मंथ्स हो गए हैं Portfolio Education Services at least gold में, यानी उनको अब समझ आने लग गया है कि हाँ ये बाइंग जोन खत्म हो गई है, ये बाइंग जोन शुरू हो गई है, ये सेलिंग जोन शुरू हो गई है और ये सेलिंग जोन खत्म हो गई है। और यही इंपॉर्टेंट है पहचानना, क्योंकि पीक्स और बॉटम्स पहचानना इंपॉर्टेंट नहीं है, मुश्किल है, वो तो नामुमकिन है रादर, <clears throat> क्योंकि कोई भी पर्सन ओवरऑल मार्केट से बड़ा नहीं हो सकता, इसलिए पीक्स एंड बॉटम्स प्रेडिक्ट नहीं कर सकता। मगर एक आदमी अगर कोई नॉलेजेबल आदमी हो जिसको राइट नॉलेज हो, और मैं आज बताऊँगा कि राइट नॉलेज कौन सी वाली, वो पर्सन ये जरूर चेक कर सकता है कि ये निकलने की जोन है, अब यहाँ पे बाइंग नहीं रखनी, यहाँ पे प्रॉफिट बुक करके बाहर निकलने का टाइम आ गया है, या ये जोन खरीदने की जोन है, यानी कि यहाँ पे अब दोबारा बाइंग करने का टाइम आ गया है, या यहाँ पे अब सेलिंग करने का टाइम आ गया, जिसको हम शॉर्ट पोजीशन बोलते हैं। एक तो होता है बाइंग बाइंग जोन जब मैच्योर्ड हो रही होती है वहाँ पे हमारी बाइंग पोजीशन को हम सेल ऑफ करते हैं। एक है सेलिंग जोन जब शुरू होती है वहाँ पे हम शॉर्ट पोजीशन का शुरुआत करते हैं, और जब सेलिंग जोन मैच्योर्ड हो जाती है वहाँ पे हम शॉर्ट पोजीशन को खत्म कर देते हैं और फिर हम वेट करते हैं कि भैया अब बता मार्केट अब तेरे को कहाँ जाना है, कौन सी जोन में जाना है।
आज हम कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें फर्दर समझेंगे। सेकंड पॉइंट जो मैं अब बताने की कोशिश कर रहा हूं, यानी कि पहला पॉइंट मैंने आपको ये बताने की कोशिश करी कि हमें जोन्स को पहचानना है, हम पीक्स एंड बॉटम्स को नहीं पहचान सकते। सेकंड पॉइंट में अब मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूं कि जो स्टार्टिंग पॉइंट होता है मार्केट का, जहां से इंपैक्ट शुरू होता है, जो कि मैंने शायद पहले भी जिक्र किया है, मगर रिपीटिशन जरूरी है क्योंकि बार-बार बोलता रहूंगा तो आपके दिमाग में बैठ जाएगा। यानी कहां से मार्केट शुरू होती है और कहां पे बॉटम होती है, यानी बॉटम में जहां पे आम आदमी होता है, ये समझना बड़ा जरूरी है। तो पहले मैं बॉटम से बताने की कोशिश करता हूं। Most of the market participants जो होते हैं, शायद मैं 99% जो लोग होते हैं वो मार्केट के बॉटम पे होते हैं और उनको हम बोलते हैं बायर्स, उनको हम बोलते हैं इन्वेस्टर्स, और वो बहुत लार्ज इन नंबर्स होते हैं, बहुत ज्यादा लोग होते हैं, मगर बहुत ज्यादा लोग होते हैं मगर इंडिविजुअली वो बहुत छोटे होते हैं, वो छोटे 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 लोग होते हैं, मगर इकट्ठे हो जाएं, यानी कि अगर ये टुगेदर आ जाएं तो ये मार्केट से बड़े बन जाएंगे, मगर टुगेदर ये आ नहीं सकते। क्यों? क्योंकि हर एक के पास अपना माइंडसेट है, हर एक के पास अपनी इंफॉर्मेशन है, हर एक अपने आप को किसी को अपने आप फॉलो करता है, इसलिए सारे लोग इकट्ठे नहीं हो सकते, इसलिए इनके कॉन्ट्राडिक्टिंग व्यूज होते हैं। इनसे छोटे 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 99% लोगों के कॉन्ट्राडिक्टिंग व्यूज होते हैं, इसलिए ये कभी इकट्ठे हो नहीं सकते, और अगर इकट्ठे हो नहीं सकते तो ये कभी भी मार्केट के जो मेकर्स हैं उनसे बड़े ये बन नहीं सकते। इसीलिए जो मार्केट मेकर्स हैं, जो कि मैं अभी चेन में बताऊंगा, चेन के जो टॉप के जो लोग हैं वो हमेशा इन छोटे छोटे जो लोग हैं इनके माइंड्स को इन्फ्लुएंस करते हैं उस तरीके से जो वो इनसे करवाना चाहते हैं। यानी कि जब वो मार्केट मेकर इनसे बाइंग करवाना चाहता है ताकि ये फंसे, तो वो मीडिया में, रिपोर्ट्स के थ्रू, इंडस्ट्री रिसर्च रिपोर्ट्स के थ्रू या सोशल मीडिया के थ्रू वो कहीं ना कहीं आम आदमी को एक ऐसी इंफॉर्मेशन पहुंचाएगा कि खरीदने का टाइम आ गया। बट ऑब्वियस है उसके निकलने का टाइम होएगा मार्केट मेकर का, तो इसलिए वो सारी इंफॉर्मेशन फैला रहा है कि छोटा वाला आदमी है जो सबसे बॉटम बड़ा आदमी मार्केट में, तो ये जो आम आया जाएगा कि यहाँ पे तो क्रैश कर जाएगी मार्केट, रिसेशन आने वाला है, बिग टाइम प्रॉब्लम होने वाली है, तो यहाँ पे वो मोस्ट ऑफ जो लोग हैं वो बेच बाच के निकल लेंगे, लॉस लूस लेके बाहर निकल लेंगे। ये सबसे बॉटम ऑफ द पिरामिड की मार्केट है। और ये जो बॉटम है, इस बॉटम में मेजॉरिटी ऑफ लोग हैं, यानी कि जो मैं 99% लोग जो बॉटम ऑफ द पिरामिड की बात कर रहा हूं, इनमें से भी जो 99% लोग हैं उनके पास कोई नॉलेज नहीं।
Check one two three. So ideally ये जो टॉप पे जो मार्केट मेकर्स हैं, जिनको हम बिगीज बोलते हैं, <clears throat> वो इन बॉटम के जो पिरामिड में जो 99% के जो मार्केट पार्टिसिपेंट्स के जो लोग हैं, जो छोटे-छोटे लोग हैं, उनके माइंड को इन्फ्लुएंस करने के लिए मीडिया में, सोशल मीडिया में, कई तरह की रिसर्च रिपोर्ट के थ्रू उनको फांसने की कोशिश करते हैं। जैसे कि अगर वो बिगीज जो हैं, जब उन्होंने निकलना होता है मार्केट से पीक्स पे, तो एग्जैक्ट पीक तो किसी को नहीं पता, मगर बाइंग जोन जहां पे मेच्योर्ड हो रही होती है, वहां पे जब उनको निकलना होता है तो वो मीडिया पे, सोशल मीडिया पे, रिसर्च रिपोर्ट के थ्रू आम आदमी को ये पहुंचाते हैं कि ये share is a good time to buy, क्योंकि ये शेयर यहां से मल्टी बैगर बन जाएगा, ब्रेकआउट लेवल आ गया है, ये यहां से और ज्यादा ऊपर भागेगा। तो आम आदमी 99% जो आदमी है वो वहां पे खरीदते हैं और मार्केट बिगीज वहां पे बेच देते हैं। फिर मार्केट में जब एक तरह से बाइंग जोन जहां पे शुरू होनी होती, यानी बाइंग जोन जहां से शुरू होनी होती है, मार्केट मेकर्स वहां पे एक ऐसा फिर मीडिया और सोशल मीडिया के थ्रू लोगों के 99% लोगों के माइंड को इन्फ्लुएंस करते हैं कि यहां से क्रैश आने वाला है, मैसिव फॉल आउट होने वाला है, बिग टाइम रिसेशन आने वाला है, ताकि 99% लोग अपनी होल्डिंग्स को लॉस में या थोड़े माइनर प्रॉफिट्स में बेच के बाहर निकल जाएं और ये जो मार्केट के बिगीज हैं ये वहां पे खरीद लें। यानी कि <clears throat> ये जो चीज है, ये चीज में फर्दर हमें ये समझना जरूरी है कि जो 99% जो लोग जो बॉटम ऑफ द पिरामिड में हैं, उनमें से भी जो 99% लोग हैं उनके पास कोई नॉलेज नहीं है एट ऑल, और उनको खुद पता है, वो खुद बोलते हैं हमारे पास कोई नॉलेज नहीं, हमें कुछ आता ही नहीं। स्पेशली वो लोग तो डेफिनेटली होंगे जो नॉन फाइनेंस बैकग्राउंड से हो। मैं ये नहीं कह रहा फाइनेंस बैकग्राउंड वालों को आता होगा, मगर नॉन फाइनेंस वालों को तो पक्का ही नहीं आता होगा। हालांकि फाइनेंस वालों को भी नहीं आता होगा, क्योंकि Financial Market समझना, इकोनॉमिक पॉलिसीज समझना और फाइनेंस को समझना दो अलग-अलग चीजें। तो इसलिए जितने भी प्रोफेशनल्स लोग हैं या बिजनेस ओनर्स हैं जो अदर देन फाइनेंस बैकग्राउंड के होंगे, तो वो तो वही लोग हैं जो कहते हैं हमारे पास तो वैसी नॉलेज नहीं। एंड ये खुद अपने अपने प्रोफेशन में, अपनी अपनी जॉब में इतने बिजी हैं कि इनके पास तो ये कहना भी है कि ना तो हमारे पास नॉलेज है और ना ही टाइम। और इसीलिए 99% लोग जो 99% जो बॉटम ऑफ द पिरामिड में खड़े हैं, यानी कि 99% ऑफ द 99% जो बॉटम में खड़े हैं, वो कहते हैं म्यूचुअल फंड में लगाना बेटर है जी, हमें तो वैसे ही कुछ आता नहीं और ना ही टाइम, या किसी पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विसेज वालों को देना बेटर है क्योंकि ना हमारे को कुछ आता है ना हमारे पास टाइम, या किसी को ब्रोकर के थ्रू लगाना बेटर है क्योंकि हमारे पास ना तो समझ है ना टाइम है, या बैंकर के थ्रू लगा देते हैं क्योंकि ना हमें समझ है ना टाइम।
या उनके कुछ सो कॉल्ड एडवाइजर्स होते हैं जो कि उनके रिश्तेदार होते हैं या नोन दोस्त होते हैं जिनको उनको लगता है कि उनको आता है, या जो अपने आप को फाइनेंशियल प्लानर्स कहते हैं, हैं वो भी ब्रोकर्स, या फिर मीडिया को देख के लगाते हैं, या ये सोशल मीडिया, यूट्यूब, या कई तरह के जो व्हाट्सएप के ग्रुप्स बने होते हैं जिसमें व्हाट्सएप के ग्रुप्स में कई लोग अपने शेयर्स बता रहे होते हैं, ये शेयर खरीद लो, ये शेयर बेच दो, तो उन शेयर्स के टिप्स के बेसिस पे भी वो वहाँ पे खरीद बेच रहे होते हैं। यानी कि ये जो लोग हैं ये खुद समझते हैं कि हमें कुछ नहीं आता, ये खुद समझते हैं हमारे पास समय नहीं है, इसलिए या तो ये किसी और को पैसा दे देते हैं और वो पैसा कहाँ लगा रहा है कहाँ नहीं लगा रहा है इनको कुछ समझ भी नहीं है, या ये कोई सोशल मीडिया ग्रुप के या व्हाट्सएप ग्रुप के मेंबर होते हैं और वहाँ पे कुछ ना कुछ इनको इन्फॉर्मेशन या टिप्स वगैरह आ रही होती हैं, तो वहाँ से कुछ ना कुछ खरीद बेच करते रहते हैं, यहाँ पे लॉस होएगा कभी प्रॉफिट होएगा वगैरह वगैरह ऐसे चलते रहते हैं। मगर इनके पास पेशेंस होती है, क्योंकि पेशेंस इसलिए होती है क्योंकि इनके पास नॉर्मली टाइम नहीं होता मार्केट्स को रेगुलरली देखने का, हर रोज देखने का, क्योंकि अपनी अपनी लाइफ में बिजी है। यानी हर रोज क्या चल रहा है सीएनबीसी में, मार्केट कहाँ जा रही है वगैरह वगैरह। और वैसे भी हम में से कई लोग जो म्यूचुअल फंड के थ्रू लगाते हैं, हम कहाँ देखते हैं उसका डेली की नेट एसेट वैल्यू क्या चल रहा है, नैव क्या चल रहा है, हमें तो पता ही नहीं होता। तो इसलिए नॉर्मली हमारे ये जो 99% of the bottom of the pyramid में जो 99% लोग हैं, उन लोगों के पास बड़ी पेशेंस होती है। क्यों? क्योंकि उनके पास समय नहीं होता मार्केट को देखने का, एंड उनके पास दूसरा होल्डिंग कैपेसिटी होती है, यानी पैसा लगा के सोने का कोई पॉइंट नहीं, यानी, यानी सो जाते हैं वो आराम से। होल्डिंग कैपेसिटी यानी पैसा है और पैसा लगा के होल्ड कर सकते हैं। मगर इसी में ही जो बॉटम ऑफ द पिरामिड में जो 99% लोग हैं, उनमें से 99% तो लोग जो मैंने बताया वो ये है, मगर उनमें से 1% लोग ऐसे भी हैं जो उसमें से कुछ ट्रेडिंग करते हैं, <clears throat> यानी कि जो ट्रेडर्स बन गए हैं, चस्का लग गया उनको, उनके पास भी कोई खास नॉलेज नहीं है, मगर उनको क्या है ना, चस्का है क्विक मनी बनाने का। या उनमें से कुछ लोग ऐसे हैं जिनको जुम्मा जुम्मा कुछ लगता है कि उनको कुछ कुछ आने लग गया है। पता है क्यों? क्योंकि मार्केट में आप रहोगे, वक्त गुजारोगे तो आपको लगता है कुछ तो आ रहा है। तो कभी वो ओपन इंटरेस्ट देखते हैं, कभी पुट कॉल रेशियो देखते हैं, कभी पुट राइटिंग देखते हैं, कभी कॉल राइटिंग देखते हैं, तो उनको लगता है बहुत कुछ सीख रहा हूँ, चाहे लॉस आ रहा है तो कोई बात नहीं, मगर कुछ कुछ छुटपुट छुटपुट कर रहा हूँ। ये एक्चुअली ये वो लोग हैं जिनके पास या तो बहुत कम पैसा है, तो इसलिए ये कम पैसे के कारण ये बाइंग नहीं कर सकते, ये लीवरेज्ड डेरिवेटिव ट्रेडिंग करते हैं, यानी कि इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं, जिसमें मार्जिन मनी के बेसिस पे काम हो सकता है, यानी कि इनकी होल्डिंग कैपेसिटी कम है, यानी कि इनके पास पैसा नहीं। या कुछ ऐसे लोग होंगे जिनके पास पैसा बहुत है तो उनको चस्का लगा हुआ है कुछ ना कुछ करने का, यानी कि दो कैटेगरी लोग उस 1% ऑफ द बॉटम 99% के पिरामिड में होंगे। और ये जो लोग हैं ये नॉर्मली ब्रोकर्स या जो, अ, सब ब्रोकर्स होते हैं उनके कहने पे या मीडिया देख के या न्यूज या रूमर्स के बेसिस पे शॉर्ट लॉन्ग करते रहते हैं, इंट्राडे करते रहते हैं, या किसी सोशल मीडिया ग्रुप के होंगे, टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सएप चैनल में, वहाँ पे कुछ ना कुछ टिप्स आ रही होती हैं, ये शॉर्ट कर लो ये लॉन्ग कर लो, वहाँ पे कुछ ना कुछ ये करते रहते हैं, बिजी भी रहते हैं, टाइम पास भी हो जाता है इनका।
फिर इनमें ये जो बॉटम ऑफ द पिरामिड है, इससे थोड़ा सा ऊपर चलेंगे तो कुछ वेरी फ्यू लोग हैं जो अपने आप को समझते हैं कि उनको आता है फंडामेंटल एनालिसिस। हालाँकि कायदे से उनको फंडामेंटल एनालिसिस नहीं आता, वो फंडामेंटल एनालिसिस के नाम पे मेजरली फाइनेंशियल एनालिसिस करते हैं। और वो फाइनेंशियल एनालिसिस में भी वो 300 पेज की फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स नहीं पढ़ते या उसका एनालिसिस फाइनेंशियल स्टेटमेंट से नहीं करते या उसके नोट्स टू अकाउंट्स नहीं पढ़ते। वो क्या करते हैं, वो मनी कंट्रोल डॉट कॉम या ऐसे जो एप्स होती हैं या वेबसाइट्स होती हैं वहाँ से डायरेक्टली देख लेते हैं कुछ रेशियोज, इबिटा की, टर्नओवर की, ई एंटरप्राइज वैल्यू की, इंट्रिंसिक वैल्यू, सब निकाल नुकुल के फाइनेंशियल एनालिसिस करके उनको लगता है कि वो फंडामेंटल एनालिसिस कर रहे हैं। तो ये फाइनेंशियल एनालिसिस करके उनको लगता है कि हमें कुछ आता है और वो फिर अपने आप को एक्सक्यूज कैसे देते हैं, Long Term के लिए हमने वेरी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर में लगा दिया है। सो अल्टीमेटली कायदे से उनको इकोनॉमिक एनालिसिस, वर्ल्ड इकोनॉमी में क्या हो रहा है, इंडस्ट्री में क्या हो रहा है, सेक्टर में क्या हो रहा है, वो उनको नहीं आता। तो उसके लिए वो क्या करते हैं, कुछ कुछ रिपोर्ट्स को जो पब्लिश होती हैं, कई अच्छी एंटिटीज पब्लिश करती हैं, उसको पढ़ लेते हैं। तो उनको लगता है बस यहाँ से हमने पढ़ लिया, सीख लिया। यानी ये कुछ लोग ऐसे हैं। कुछ लोग इनसे थोड़े बेटर होंगे, बहुत कम लोग होंगे, मगर कुछ लोग इनसे बेटर होंगे जो वाकई में फंडामेंटल एनालिसिस समझते होंगे और वो जो वर्ल्ड की इकोनॉमी, उसका इंपैक्ट इंडियन इकोनॉमी, फिर इंडियन इकोनॉमी उसका इंपैक्ट इंडियन सेक्टर्स के ऊपर, सेक्टर्स का इंपैक्ट इंडस्ट्री के ऊपर, इंडस्ट्री का इंपैक्ट उस कंपनी के ऊपर, या उनको वाकई में कुछ नॉलेज है, बहुत कम लोग होंगे। मगर इतना डेप्थ एनालिसिस कोई कर नहीं सकता। जब तक वो इतना डेप्थ एनालिसिस करेगा तब तक तो इकोनॉमी हिल जाएगी, तब तक तो शेयर मार्केट हिल जाएगी, तब तक तो शेयर हिल जाएगा। तो देखा जाए तो मैं बॉटम ऑफ द पिरामिड में जितने भी लोग बताए हैं, चाहे बॉटम ऑफ द पिरामिड में बॉटम 99, उस बॉटम 99 में 99% वो और 1% ट्रेडर्स, फिर उनके ऊपर जो थोड़े बहुत जिनको फंडामेंटल के नाम पे फाइनेंशियल एनालिसिस करना आता है, या थोड़े बहुत वो जिनको फंडामेंटल एनालिसिस थोड़ा बहुत वाकई आता है। मगर ये जितने भी लोग हैं, देखा जाए तो ये सारे लोग ग्लोबल इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से अपना एक्सपोजर ले रहे हैं। यानी कि मैं ये उस पॉइंट से कह रहा हूं कि कर तो ये <clears throat> कहीं ना कहीं फंडामेंटल एनालिसिस रहे हैं ना। इनमें से कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिनको टेक्निकल एनालिसिस थोड़ा बहुत आता होगा, जिन्होंने कुछ छुटपुट छुटपुट कोर्स कर रखे होंगे या गूगल से टेक्निकल एनालिसिस कर रखा होगा, तो वो भी उसी कैटेगरी में आता है क्योंकि उनको भी टेक्निकल एनालिसिस ना के बराबर ही आता है। तो इसका मतलब ये मेजरली ये वर्ल्ड की इकोनॉमी जो जीडीपी टर्म्स में 90 ट्रिलियन डॉलर्स है, उसके विद इन ये एक्सपोजर लेने की कोशिश करते हैं। अब जो टॉप ऑफ द चेन पे जो लोग आते हैं वो है सबसे बड़े बिगीज। और बिगीज में कौन-कौन से लोग होते हैं? बिगीज में एक तो वो लोग होंगे जिनको एडवांस में पता है कि कौन सी इकोनॉमिक पॉलिसीज आने वाले समय में बनेंगी, आने वाले समय में कौन सी इंडस्ट्री पॉलिसीज बनेंगी, आने वाले कौन से सेक्टर में पॉलिसीज बनेंगी, या हमारी कंपनी के अंदर हम कौन सी पॉलिसीज बनाएँगे, मैनेजमेंट पॉलिसीज बनाएँगे।
यानी कि ये वो बिगीज जिनको पता है कि आने वाले समय में इकोनॉमी कैसे मूव करेगी, सेक्टर कैसे मूव करेगा, इंडस्ट्री कैसे मूव करेगी और मेरी कंपनी कैसे मूव करेगी। इसका मतलब ये उनको आने वाले समय में अपने शेयर्स उसके ऊपर जो इंपैक्ट होएगा वो एडवांस में पता है। एंड इसलिए सिंस इनको सबसे पहले पता है कि एडवांस में क्या होगा, तो मार्केट में ये ऑलरेडी एक्सपोजर लेना शुरू कर चुके होते हैं, इसलिए मार्केट्स ऑलरेडी एडवांस में वो फॉरवर्ड लुकिंग अप्रोच के तहत बता रही होती। यानी कि इसका मतलब ये ऑयल अगर बढ़ना है तो बढ़ने की 80% जर्नी पहले ही हो जाएगी, क्योंकि रशिया को पता है मेरे को यूक्रेन के ऊपर अटैक करना है। रिलायंस की डील फेसबुक और अमेजॉन से अगर होनी है तो 70-80% रिलायंस ऑलरेडी बढ़ चुका होगा, क्योंकि खुद अंबानी साहब को पता है कि मेरी डील होने वाली है, या अदानी साहब को खुद पता है कि मेरी डील होने वाली है, तो अदानी के जो शेयर्स होंगे वो ऑलरेडी 70-80% मूव हो चुके होंगे। जब तक जब तक ये मूव हो चुके होंगे तब तक किसी को कानों कान खबर भी नहीं होगी। और जैसी 70-80% ऑफ द जर्नी पूरी कंप्लीट हो चुकी होगी और ये जो बड़े बिगीज होंगे इन सारों को, इन सारों ने अपना पार्टिसिपेशन कर लिया होएगा, अपने पैसे बना लिए होंगे, तो अल्टीमेटली उसके बाद जो फंडामेंटल एनालिस्ट थे ना, वो जो बॉटम ऑफ द पिरामिड के ऊपर जो लोग थे उनको पता लगेगा, या वहां पे जो टेक्निकल एनालिस्ट जिन्होंने थोड़ा बहुत सीखा होगा उनको थोड़ा बहुत पता लगेगा। और उसके बाद आखिरी में उनको पता लगेगा जो बिल्कुल बॉटम में थे 99% लोग, जो सिर्फ media, social media, research report किसी और की पढ़ के या व्हाट्सएप ग्रुप्स के थ्रू एक्सपोजर ले रहे थे, या ब्रोकर्स या बैंकर्स या रिलेशनशिप मैनेजर्स या फ्रेंड्स या बोरोड नॉलेज लेके, तो बॉटम ऑफ द पिरामिड में वो लोग होंगे जब पूरी 99% ऑफ द जर्नी कंप्लीट हो चुकी है या 90-95% जर्नी ऑफ कंप्लीट हो चुकी है। एंड इसका मतलब ये वहां पे इसीलिए बॉटम ऑफ द पिरामिड वाले जो लोग हैं, जो आखिरी में नीचे पिरामिड में है, वो फंस जाते हैं। उनके जो थोड़े से ऊपर थे जिनको फंडामेंटल एनालिसिस नाम पे फाइनेंशियल एनालिसिस आता था, थोड़े से बचे रहे। जो उनके थोड़े से ऊपर और थे जो फंडामेंटल एनालिसिस थोड़ा और डीपर जानते थे, वो भी मोस्ट प्रॉब्ली बचे रहे। मगर जो बॉटम, जो इतने 99% लोग हैं वो पक्का फंस जाते हैं। और ये नॉलेज, ये अंडरस्टैंडिंग हमें समझनी धीरे धीरे करके पता लग जाएगी जब हम बाइंग जोन, सेलिंग जोन्स जो हम सीख रहे हैं Portfolio Education Services गोल्ड में, 6 महीने तक आपको ये समझ आने लग जाए। एंड मैं तो कहता हूं कि जब आप एक डायरी बनाएंगे कि मीडिया में कब क्या वो शेयर खरीदवा रहे हैं या बिकवा रहे हैं, और जो हम यहाँ पे सीख रहे हैं उन दोनों को क्रॉस चेक करो और देखो कि मार्केट कहाँ पे बिहेव करती है, जो हम सीख रहे हैं या जो मीडिया वाला कह रहा है। और आप में से कई लोगों ने देखा ही है कि कैसे कैसे बिहेव होता है। एंड ये जो पूरे जो सिनेरियो चल रहा है, जो बिगीज जो मेजरली काम करते हैं, वो बिगीज काम करते हैं थ्रू डेरिवेटिव, स्पेकुलेशन के थ्रू करते हैं। वो एक्चुअल में कैश बाइंग थोड़ा ना करते हैं या कैश सेलिंग थोड़ा ना करते हैं, वो असली में डेरिवेटिव्स के थ्रू पोजीशंस लेते हैं।
तो यहाँ पे अब एक और लर्निंग पॉइंट नंबर थ्री बताने की कोशिश कर रहा हूँ। यानी कि पॉइंट नंबर वन में मैंने आपको बताया था कि जोन्स समझना ज़रूरी है, पीक्स बॉटम्स कोई नहीं समझता। पॉइंट नंबर टू में मैंने आपको रियलिटी बताई कि मार्केट में ये पिरामिड बना कैसे और कहाँ पे क्यों आदमी नीचे वाला फंसता है और उसके पूरे ट्रेड्स बताएँ। पॉइंट नंबर थ्री में मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये जो पूरी इकोनॉमी में जो फ्लो होगा, चाहे कोई भी पॉलिसीज़ बनेंगी, चाहे रशिया को यूक्रेन के ऊपर अटैक करना है, या अंबानी साहब ने फेसबुक के साथ कोई डील करनी है, या अरामको की डील तोड़नी है, या माइंड ट्री का मर्जर होना है एल एन टी इन्फोटेक के साथ, ये सारी जो इंफॉर्मेशन है, ये सारी इंफॉर्मेशन में जो इकोनॉमिक फ्लो ऑफ़ मनी होगा, मनी तो फ्लो करेगा ही करेगा ना, चाहे इंडिया में एफ़ I I का पैसा या एक कंपनी से दूसरी कंपनी में पैसा, या एक कंपनी से आ, बाहर की तरफ़ पैसा, या बाहर का पैसा इंडिया की में किसी कंपनी में, ये सब फ्लो ऑफ़ मनी के थ्रू होगा। एंड फ्लो ऑफ़ मनी में दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है, एक है फॉरेन एक्सचेंज और एक है कॉस्ट ऑफ़ कैपिटल, यानी कि इंटरेस्ट रेट, यानी कि करेंसी एफएक्स, एंड दूसरा इंटरेस्ट रेट। एंड जैसे मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि इकोनॉमिक में क्या होने वाला है, यानी कि एक्चुअल फ्लो ऑफ़ मनी जब होने वाला है, उससे पहले ही मार्केट्स बता रही हैं कि फ्लो होने वाला है, मगर वो मार्केट्स में जो बता रही हैं, जो मार्केट में जो ऑलरेडी ऑयल बढ़ चुका है सेवेंटी एटी परसेंट, या अदानी पोर्ट का शेयर बढ़ चुका है, या अदानी एंटरप्राइज का शेयर बढ़ चुका है, या रिलायंस का शेयर बढ़ चुका है, या वाइसा वर्सा, वाइसा वर्सा समझो माइंड ट्री का शेयर टूट चुका है, या लेट से अदानी पोर्ट का शेयर जैसे अभी टूट रहा है, या अदानी पावर का जैसे शेयर टूट रहा है, वो सारे सेवेंटी एटी परसेंट जो भी जर्नी है वो मार्केट पहले ही कर चुकी होती है, तब तक मीडिया में या जो आम आदमी उसको समझ नहीं आता। एंड मार्केट्स में ये सब कुछ पहले क्यों हो रहा होता है? क्योंकि मार्केट्स में एक्चुअल फ्लो ऑफ़ मनी से पहले डेरिवेटिव्स का पोजीशंस बिल्डिंग हो रही होती है। यानी कि एक्चुअल में जो मनी फ्लो है, एक्चुअल में जो करेंसी फ्लो है, एक्चुअल में जो इंटरेस्ट रेट्स का जो फ्लो है, उससे पहले डेरिवेटिव्स हो रहे होते हैं करेंसी के ऊपर और इंटरेस्ट रेट के ऊपर। और इसीलिए यहाँ पे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैं बोलने लगा हूँ, 99% जो लोग हैं जो नीचे बॉटम में खड़े हुए थे या जो फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं, ये घूम फिर के फंडामेंटल एनालिसिस कर लो, जो मर्ज़ी कर लो, कर तो इकोनॉमी का ही एनालिसिस कर रहे हो ना, चाहे इकोनॉमी कह लो, चाहे सेक्टर कह लो, चाहे इंडस्ट्री कह लो, चाहे कंपनी कह लो, उनको डेरिवेटिव्स एनालिसिस तो आता ही नहीं। किसी भी फंडामेंटल एनालिसिस से पूछोगे उसको डेरिवेटिव्स नहीं आता है। स्पेशली कौन सा derivatives? Currency and interest rate का डेरिवेटिव्स। अब आप कहोगे ये जानना क्यों इंपॉर्टेंट है? हालाँकि कई बार मैंने पहले ही बताया, मगर एक बार दो मिनट में मैं ये बताने की कोशिश करता हूँ। वर्ल्ड की जो डेरिवेटिव मार्केट है वो 1500 ट्रिलियन डॉलर की, और वर्ल्ड की जीडीपी कितनी है? 90 ट्रिलियन डॉलर की है। इसका मतलब ये डेरिवेटिव मार्केट वर्ल्ड की इकोनॉमी को इंपैक्ट करेगी करेगी। तो उसको शायद मैं यूँ कहता हूँ नटशेल में, डेरिवेटिव्स मार्केट इंपैक्ट करती है फाइनेंशियल मार्केट्स को, और फाइनेंशियल मार्केट्स फॉरवर्ड लुकिंग में बताते हैं कि इकोनॉमी में क्या होने वाला है। यानी कि अल्टीमेटली डेरिवेटिव्स मार्केट की अंडरस्टैंडिंग लेनी बहुत जरूरी है। कई लोग जो फाइनेंशियल मार्केट्स को समझते हैं, शेयर मार्केट को, ऑयल मार्केट को, गोल्ड मार्केट को, अगर उनको डेरिवेटिव्स नहीं आता, यानी कि equity derivatives, commodity derivatives, currency derivatives, interest derivatives, तो उनको मार्केट ज्यादा देर तक समझ नहीं आएँगी, वो तब भी धोखा खाएँगे। हाँ, ये बात अलग है, जिनको मार्केट समझ नहीं आता और जो फंडामेंटल फंडामेंटल कर रहे हैं उनको तो वैसे नहीं कुछ आएगा। यानी कि जो सिर्फ फंडामेंटल एनालिसिस करते हैं वो एज गुड एज जिनको कुछ नहीं आता ना, जो 99% लोग थे जो कहते हैं हमें कुछ नहीं आता, वो भी वैसे ही है। फंडामेंटल एनालिसिस करने वाले लोग भी, जब तक उनको फाइनेंशियल मार्केट्स नहीं आएगा। और जिनको फाइनेंशियल मार्केट्स आता है उनको भी कोई, हाँ इनसे तो बेटर है, फंडामेंटल एनालिसिस करने वालों से बेटर है, मगर असली में उनको भी कोई खास चीजें नहीं आती जब तक उनको डेरिवेटिव्स नहीं आए। और डेरिवेटिव्स में भी जिनको इक्विटी डेरिवेटिव्स आता है या कमोडिटी डेरिवेटिव्स आता है, उनको भी असली में डेरिवेटिव्स नहीं आता, क्योंकि 90% जो डेरिवेटिव्स मार्केट है वो है currency and interest rate derivatives market, और वहीं से पूरी मार्केट का फ्लो शुरू होता है, चाहे फ्लो ऑफ मनी करेंसी, चाहे फ्लो ऑफ इंटरेस्ट रेट, यानी कि LIBOR, MIBOR, repo rate, interest rates, policy rates, जो भी आप सुनते हैं, या यील्ड ऑन बॉन्ड्स। यानी कि असली में जो मार्केट का जो फ्लो है वो है interest rate and currency derivatives से, और जिसको वो चीज नहीं आती उसको मार्केट नहीं आ सकती। ये रियलिटी है, हार्ड कोर रियलिटी है। और ये जो पूरा डेरिवेटिव्स का फ्लो है, करेंसी और इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव्स का जो फ्लो है, वो ओवर द काउंटर होता है, ओटीसी डेरिवेटिव्स। ईटीसी में बहुत छोटा है, शायद 1% भी नहीं। तो आप सोचो, कोई अगर आपको कहता हो आपको इक्विटी डेरिवेटिव्स आता है, अगर उसको करेंसी एंड इंटरेस्ट डेरिवेटिव्स नहीं आता ना, वो इक्विटी डेरिवेटिव्स जितना मर्जी सीख ले उसको डेरिवेटिव्स नहीं आ सकता। कोई अगर कहता है उसको कमोडिटी डेरिवेटिव्स आता है, अगर उसको करेंसी इंटरेस्ट डेरिवेटिव्स नहीं आता, वो जितना मर्जी बोले उसको कमोडिटी डेरिवेटिव्स नहीं आ सकता। और जिसको वैसी इक्विटी डेरिवेटिव्स और कमोडिटी डेरिवेटिव्स नहीं आता और वो इक्विटी मार्केट में पैसा लगाता है, तो भाई फिर तो इसको वैसे ही नहीं कुछ आता है, चाहे वो टेक्निकल एनालिसिस जानता हो या ना जानता हो। और अगर कोई फंडामेंटल एनालिसिस है उसको तो वैसे ही कुछ नहीं समझ आता। ये रियलिटी अगर आपको समझ आ गई, मेरी हाथ जोड़ के विनती, अगर आपको ये रियलिटी समझ आ गई तो आपको समझ आ जाएगा मार्केट का initiation पॉइंट क्या है, मार्केट को इंपैक्ट करने वाली जो जड़ है वो क्या है। और ये जो डेरिवेटिव्स मार्केट जो ओटीसी होती है, ओवर द काउंटर डेरिवेटिव्स होती है, ये बैंक्स की ट्रेजरी जो डेरिवेटिव डिपार्टमेंट है ये वो मैनेज करते हैं। बैंक्स की ट्रेजरी में कई लोग होते हैं, एक तो है जो कैश ट्रेजरी देखते हैं, वो नहीं, जो बैंक्स के अंदर जो डेरिवेटिव्स वाली ट्रेजरी देखते हैं, जिसमें हिंदुस्तान में 400 से 500 लोग हैं और वर्ल्ड में 4000 से 5000 लोग हैं, जो कि मैंने जिक्र पहले भी किया है। I happen to be one of those God's grace, क्योंकि मैंने वहाँ पे एक्सपोजर लिया।
और इन्हीं में से कुछ चुनिंदा लोग जो करेंसी एंड इंटरेस्ट डेरिवेटिव्स जो बैंक्स की ट्रेजरी में जिन्होंने एक्सपोजर लिया होता है, जिनको असली नॉलेज है, जो टॉप के जो मार्केट मेकर्स हैं, जो लार्ज वेरी लार्ज कॉर्पोरेट्स हैं ना, जो टॉप टेन या टॉप ट्वेंटी निफ्टी कंपनीज के जो लोग हैं, उनको भी नॉलेज होती है, क्योंकि वहाँ पे भी बैंक्स के ट्रेजरी के लोग वहाँ पे भी जॉब करने के लिए शिफ्ट होते हैं फॉर बेटर पैकेजेस। यानी कि इसका मतलब ये, जो टॉप टेन या ट्वेंटी कंपनीज हो गई, जो मार्केट मेकर्स हो गई, या जो बैंक्स के जो ट्रेजरी में जो डेरिवेटिव्स के लोग हो गए वो भी मार्केट मेकर्स हो गए, बस इनका कार्टल है जिनको सबसे पहले पता होता है या सबसे ज्यादा पता होता है डेरिवेटिव्स और मार्केट्स के बारे में। एंड इसीलिए सिंस इनको डेरिवेटिव सबसे ज्यादा पता है तो इसलिए इनको मार्केट सबसे ज्यादा पता है, और इसीलिए इनको इकोनॉमिक पॉलिसीज जो फ्यूचर में फ्रेम होने वाली हैं वो इनको सबसे पहले पता लग जाता है कि क्या फ्रेम होते हुए दिखता है। और इसीलिए ये चीज की रियलिटी आपको मैं बार-बार समझाने की कोशिश करता हूं। एंड बट ऑब्वियस है, इनमें अगर आप इस कार्टल का हिस्सा हैं, और ये बहुत बड़ा कार्टल है, तो आपको पूरा फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन भी पता है और फर्स्ट फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन पता है, सबसे पहले पता है और सबसे ज्यादा पता है। एंड इसके कारण आपने सुना होगा मोस्ट ऑफ द टाइम्स जो large treasuries of the companies होते हैं या जो बैंक्स की ट्रेजरी होती है वो बहुत पैसा बनाते हैं। और इनके अलावा जो कोई भी बड़े कॉर्पोरेट्स हैं, जो टॉप ट्वेंटी कॉर्पोरेट्स के अलावा, क्योंकि टॉप ट्वेंटी कॉर्पोरेट्स में जो ट्रेजरी के लोग हैं कौन से वाले हैं, जो बैंक्स की ट्रेजरी में से वहाँ पे जॉब करने गए हैं। मगर उसके अलावा जो बाकी कंपनीज हैं, चाहे लार्ज कॉर्पोरेट्स हों चाहे निफ्टी कंपनीज हों, अगर उनके पास ट्रेजरी में बैंक से ट्रेजरी में डेरिवेटिव्स के डेस्क से काम करने वाला आदमी अगर ज्वाइन नहीं करा है ना, तो उनकी ट्रेजरी को कुछ नहीं आता होगा, स्पेशली ऑन डेरिवेटिव्स। तो इसलिए नॉर्मली लार्ज कंपनियों की जो ट्रेजरीज होती हैं वो सिर्फ फंड मैनेजमेंट करती हैं, उनको डेरिवेटिव्स या हेजिंग नहीं आता होता। और इसीलिए सिंस हम में से कई लोग सी एक्सओज हैं, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर्स हैं कई बड़े-बड़े कंपनियों के, इसलिए आप कई बार कहते भी यार हम सी एफ ओ तो हैं मगर हमें डेरिवेटिव्स नहीं आता है। यही रियलिटी है, यही रीजन है। एंड इसीलिए जो बड़ी-बड़ी कंपनियाँ हैं, चाहे बड़ी हैं, चाहे उनके पास नाम से ट्रेजरी है, मगर वो ट्रेजरी में अगर इंटर बैंक डेरिवेटिव्स डेस्क का आदमी अगर नहीं है तो उनको नॉलेज नहीं आ सकती, इसलिए उनकी हेजिंग कभी भी प्रॉपरली नहीं हो सकती। एंड इसीलिए ये चीज को मैं लिंक करके मैं इक्विटीज के ऊपर जो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं, सिंस आप इक्विटीज का शौकीन रख-, शौक रखते हैं, इक्विटीज मार्केट को भी समझने के लिए आपको ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन या ऑथेंटिक लर्निंग वहीं से लेनी पड़ेगी जिसने करेंसी एंड इंटरेस्ट से डेरिवेटिव्स का एक्सपोजर लिया है। आपने मेरे से नहीं लेना, आप किसी और से ले लो, प्रोवाइडेड उसने currency and interest derivatives banks के ट्रेजरी में रह के एक्सपोजर लिया, आप ले लो, बेस्ट एक्सपोजर मिलेगा आपको।
बट क्या है ना, मोस्ट ऑफ द पीपल जो मीडिया में आते हैं या सोशल मीडिया में आते हैं, फेमस हैं, मगर उनके पास असली नॉलेज नहीं है। हाँ, हो सकता है वो किसी ट्रेजरी से बात करके आते हो, कुछ इंफॉर्मेशन लेकर आते हैं, वो अलग चीज हो सकती है, मगर उनके पास असली वाली नॉलेज नहीं है, जो असली वाली नॉलेज का जो पीक पॉइंट कहाँ से। और वैसे भी मोस्ट ऑफ ये जो मीडिया में जो लोग आते हैं वो किसी ब्रोकर्स या बैंकर्स को रिप्रेजेंट करते हैं, तो उनका मेन मोटो क्या होता है, अपनी ब्रोकरेज को प्रमोट करना या अपने बैंक्स को प्रमोट करना। सो, ये जो चेन है ये स्टार्ट कहाँ से होती है? ये चेन स्टार्ट होती है टॉप से, जिनको एडवांस में पॉसिबल फ्लो पता है, possible flow of money, real money, possible flow of real interest rates and notional flow of money, यानी कि currency derivatives and notional flow of interest rate, यानी कि इंटरेस्ट रेट डेरिवेटिव्स, जो कि ट्रेजरी में मैंने बताया वहां से शुरू होता है, या बिग कॉर्पोरेट्स के लार्ज ट्रेजरीज जो होते हैं जहां पे एक्स बैंक के जो डेरिवेटिव्स वाले जो लोग हैं जो वहां पे ज्वाइन करके बैठे। एंड इसीलिए यही लोग असली में फंडामेंटल या टेक्निकल या प्राइस एक्शन समझते हैं। एंड जब तक 70-80% जर्नी कंप्लीट हो जाती है तब तक वो मीडिया में आती है। Now challenge क्या है? अल्टीमेटली जब वो मीडिया में आती है तो तब तक वो जोन मैच्योर हो रही होती है, Buying जोन मैच्योर हो रही होती है या सेलिंग जोन मैच्योर हो रही होती है, या अगर शेयर गिर रहा होता है तो Buying जोन शुरू हो रही होती है या सेलिंग जोन खत्म हो रही होती है। और वहीं पे जो इम्पेशेंट इन्वेस्टर है या जो ट्रेडर है या जो 99% जो बाकी लोग हैं जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, वो सब वहां पे ट्रैप होते हैं। हाँ, ये बात अलग है, उनमें से कुछ लोग ऐसे हैं जो बिल्कुल ढीठ हैं, जो कहते हैं हम तो बहुत Long Term वाले हैं, जो बिल्कुल देखते ही नहीं है, ना ना बाजार को देखते हैं, ना मीडिया को देखते हैं, ना कुछ देखते हैं, वो फिर भी बच जाते हैं। पता है क्यों? वो इसलिए बच जाते हैं क्योंकि मार्केट ने कई लोगों को उठा के बाहर निकाला होता है ना, वो बच जाते हैं, वो निकले नहीं होते। Over a period of time अगर किसी का पैसा वाव वाली कंपनीज में लगा है, वाव मतलब टॉप निफ्टी कंपनीज में अगर पैसा लगा है, तो over a period of time उनका पैसा बन जाता है। इसलिए कई लोग कहते हैं Long Term, हम तो Long Term के खिलाड़ी, मगर वो ये भूल गए हैं दो चीजें। पहली इंपॉर्टेंट चीज ये है कि अब जो हमारा इंडिया की जो डेमोग्राफी है, ये डेमोग्राफी चेंज हो रही है। पहले आप Long Term में पैसा बना लेते थे, जैसे कि कई लोगों ने 1995 से जिन्होंने पैसा लगाया था वो 2004-2008 में जब पहली बार Financial Market हिंदुस्तान की खुली तो उनका पैसा बन गया। फिर जो लोग स्टकअप रहे 2008 से लेकर 2019 तक वर्ल्ड में इतना पैसा छपा तो कोविड क्राइसिस में पैसा बन गया, चाहे घोड़े थे चाहे गधे शेयर थे उनके पास। मगर पॉइंट ये है, वर्ल्ड में अब इंडिया जिस तरीके से ट्रांजिशन के हिसाब से चेंज हो रहा है, ये समझना बहुत जरूरी है।
चाइना में आप हैरान होंगे 2005 से लेके 10 साल कई कंपनीज के शेयर्स बढ़े ही नहीं। क्यों? क्योंकि चाइना उस जमाने में ट्रांजिट कर रहा था। ऐसी यूएस भी, यूएस में कई शेयर्स पुराने फोर्ड, जनरल मोटर्स वगैरह, कोई पैसा नहीं बना क्योंकि न्यू शेयर्स इवॉल्व हो गए। इसको बोलते हैं ट्रांजिशनिंग ऑफ द इकोनॉमी, जहां पे मार्केट में भी कुछ शेयर्स चलते हैं, कुछ नए शेयर्स चलते हैं, और जो पुराने जो Long Term वाले शेयर्स थे ना, चाहे वाव वाली कंपनीज थे ना, वो नहीं चलते। और यही मैं चीख चीख के कह रहा हूं पिछले दो साल से कि कोविड क्राइसिस के बाद हिंदुस्तान ने जैसे अपने आप को नर्चर किया है, जैसे जैसे अपने आप को ट्रांजिट किया है, और जैसे जैसे अब हम यहां से ट्रांजिशनिंग कर रहे हैं, अगर आप वही सेम कंपनीज में जहां पे आप Long Term लगा के बैठे हुए थे, जिसमें हो सकता है आपके पैसे बन गए हो, आने वाले समय में ऐसा नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और थैंकफुली जो पिछले 10-12 सालों में अगर आपके Long Term में पैसे बन भी गए ना, वो उस कंपनी के कारण शायद ना भी बने हो, हमारी हिंदुस्तान की इकोनॉमी इतनी रॉबस्ट है कि इवॉल्व ऐसे हो रही है कि आपका पैसा थोड़ा बहुत बन ही गया होगा। मगर थोड़ा बहुत मतलब आप चेक करेंगे तो नॉर्मली आठ से दस percent over a period of time आया होगा। थैंक गॉड 2020 में इतनी लिक्विडिटी आई कि कई शेयर्स बढ़ गए, मगर वापस बैक टू पेविलियन आ गए कई शेयर्स। अगर आपने प्रॉफिट बुक ही नहीं किया होगा, Long Term Long Term करके बैठे होगे, और अगर प्रॉफिट बुक ही नहीं किया होगा तो you miss the train, you miss the bus, you miss the opportunity. और इसी में तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर आप Long Term Long Term करके बैठे रहेंगे, you will miss the opportunity to book your profits and re-initiate at the lower level. Reliance को एग्जांपल से लेते हैं, 2008 में भी 700 रुपए का था और 2017 में भी 700 रुपए का था। बैठे रहो Long Term 9 साल। फिर 2020 में जो प्राइस था ना, आज वही प्राइस पे है रिलायंस, आप चेक कर सकते हो। 2020 में रिलायंस का प्राइस अंदाजन कितना था? साढ़े तेईस सौ, चौबीस सौ, आज भी चौबीस सौ के करीब है। इनफैक्ट अभी जस्ट रिसेंटली 2850 लगा कर आया। मगर अगर आपने प्रॉफिट बुक नहीं किया, Long Term Long Term करके बैठे हुए हो, तो वापस आ गया देखो जो 2020 का प्राइस था। और खुदा ना खास्ता 2340 या 2350 टूटा तो ये आपको 2150 पे मिलेगा, और 2150 का मतलब जो आज से 3-4 साल पहले का प्राइस था। तो सोचो उसी प्राइस पे आ गए ना आप वापस। सिमिलरली अदानी पोर्ट्स 2015 में जो प्राइस था क्या था? 350, 2020 में 350।
अब पॉइंट है, यानी पाँच साल कोई Long Term अदानी पोर्ट में बैठा हो, कोई प्रॉफिट नहीं बना। और जस्ट रिसेंटली 930 लगा कर आया। और आपको पता है आज कितना चल रहा है? अंदाजन सात सौ रुपए के करीब। आप चेक कर लो, सात सौ रुपए का प्राइस वही है जो अंदाजन एक डेढ़ साल पहले था, दो साल पहले था। यानी इसका मतलब ये you should know that opportunity to book profit है तो बुक करो। Long Term Long Term के एक्सक्यूज में मत बैठे रहो। एंड फिर जब नीचे आए और नीचे आए तो जोन Buying जोन में आए तो उसको री इनिशिएट करो। बट ऑब्वियसली ये हम Portfolio Education Services में सीख ही रहे हैं कि कब री इनिशिएट करना है, कब Buying जोन खत्म हो रही है वगैरह, ये हम सीख ही रहे हैं। दूसरा इसी में पॉइंट क्या है, opportunity to shift your money. भाई अगर अदानी पोर्ट अभी नहीं चल रहा, अदानी एंटरप्राइज अभी नहीं चल रहा, तो बेटर है कि हमें शिफ्ट करना है पैसा कहीं ऐसी जगह जो चल रहा है। और ऐसा आप हर बार देखेंगे, हर सेक्टर नहीं चलता, हर इन्वेस्टमेंट क्लास नहीं चलती, हर शेयर नहीं चलता, और इसलिए हमें शिफ्टिंग ऑफ मनी करना आना चाहिए। एंड थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट, अरे भाई कब तक सिर्फ Buying Buying की बात करोगे, कभी शॉर्ट करना भी सीखो। जब तुम्हें पता ही अदानी पोर्ट इतना टूट रहा है, जब आपको पता ही है रिलायंस इतना टूट रहा है, एचडीएफसी बैंक इतना टूटा है, एचडीएफसी इतना टूटा है, डॉक्टर रेड्डीज इतना टूटा है, कैडिला इतना टूटा है, टाटा स्टील इतना टूटा है, बजाज फाइनेंस इतना टूटा है, तो शॉर्ट करना सीखो ना यार। और अगर आपको ये चीज समझ आएगी ना तो आपको पता लगेगा कि म्यूचुअल फंड में तो स्टकअप होना सबसे बड़ा ब्लंडर है, क्योंकि वो म्यूचुअल फंड तो सबसे बड़ा ब्रोकर है। आप कैसे शिफ्ट ही नहीं कर पाओगे, क्योंकि म्यूचुअल फंड तो वही शेयर्स में लगाई जा रहा है, लगाई जा रहा है, लगाई जा रहा है। एंड इसीलिए मैं कहता हूं नॉलेज जिसको नहीं होगी खुद की, और वो नॉलेज भी राइट वाली, यानी कि मैं यहाँ पे चलो फिफ्थ पॉइंट बताता हूँ। फिफ्थ पॉइंट, फोर्थ पॉइंट में मैंने क्या बताया कि Long Term में पैसा नहीं बनेगा, क्योंकि आपको राइट टाइम पे और बुक करके अपॉर्चुनिटी टू री इनिशिएट समझना पड़ेगा। अब फिफ्थ पॉइंट में ये कह रहा हूं, अगर राइट नॉलेज नहीं है तो फंस जाओगे। और राइट नॉलेज या तो खुद ट्रेजरी में चले जाओ, बैंक के, बैंक के ट्रेजरी डिपार्टमेंट के डेरिवेटिव्स डेस्क में जा, जाके या तो काम करना शुरू कर दो, सीख जाओगे। दूसरा, या फिर किसी ऐसे आदमी को पकड़ लो जिसने ट्रेजरी डेरिवेटिव्स देखा हो, और वो भी ओवर द काउंटर में, जिसको interest rate and currency derivatives आता हो। हाथ जोड़ के मैं हमेशा कहता हूँ मेरा प्रोफाइल देख लो, I happen to be God's grace one of those. By the way, इसमें तीन चीजें, एक तो है नॉलेज, एक तो ली ट्रेजरी में डेरिवेटिव्स डिपार्टमेंट में एट अ सीनियर पोजीशन। दूसरा, नॉलेज के साथ जो एक्सपीरियंस गेन किया, वो experience with one of the largest private sector banks of India, handling few of the best corporates of India, वहाँ पे सीखा। ये एक्सपीरियंस होता है। तीसरा एक्सपर्टीज। एक्सपर्टीज तब आई जब हमने वो वाला क्राइसिस देखा, द ग्रेट फाइनेंशियल क्राइसिस, क्योंकि वो जो सीखा है ना उस जमाने में, तो चाहे कई लोग हो सकता है ट्रेजरी में हो, कई लोग हो सकता है डेरिवेटिव्स डेस्क पे हो, कईयों ने डेरिवेटिव्स का एक्सपोजर लिया हो, कईयों ने टेक्निकल एनालिसिस सीखा हो या प्राइस एक्शन सीखा हो, मगर जो एक्सपोजर हमने लिया है 2008 के क्राइसिस में, बिलीव मी, वो एक वर्थ एक्सपोजर था। और उसी के बाद हम किताब लिख पाए करेंसी एंड इंटरेस्ट डेरिवेटिव्स के ऊपर, publish by Pearson, happens to be the one of the best practical books recommended at best of the best B schools in India. Plus उसी के ऊपर फिर हम पीएचडी कर पाए। एंड बाय द वे वो जो किताब है उसमें some of the top large corporates के ट्रेजरीज वालों ने उसके ऊपर रिव्यूज लिखे हैं। आप गूगल कर सकते हैं करेंसी डेरिवेटिव या financial derivatives currency and interest factor by Aman Chugh करके, तो आप देखो reviews, Reliance, L N T, TCS, इनके ट्रेजरी हेड्स के रिव्यूज हैं उसमें। सिमिलरली उसी में पीएचडी करी करेंसी एंड इंटरेस्ट डेरिवेटिव्स में। <clears throat> I happen to be one of the only PhDs in that field. आपको लगता है मेरे से बेटर कोई और किसी को नॉलेज है, आप वहाँ जाके सीखो, मगर सीखो जरूर। मेरा कहने का मतलब ये है, क्योंकि अगर आप नहीं सीखेंगे तो बहुत बड़ा चैलेंज है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं बोल रहा हूं। और यहाँ पे सिक्स पॉइंट में आपको एक चीज समझा रहा हूं जो आपको आने वाले समय में और क्लियर होगा। मार्केट बाइंग मोड में, ट्रेंडिंग मोड में, अप ट्रेंड मोड में सिर्फ 20% टाइम रहती है और 80% टाइम या तो वॉलेटाइल रहती है या डाउन में रहती है। पता है क्यों? 80% टाइम इसलिए वॉलेटाइल रहती है या डाउन में रहती है ताकि बॉटम ऑफ द पिरामिड में जो 99% जो लोग हैं ना, वो डर के भाग जाए, छोड़ जाए market. They exit at the bottom, they, they exit at the peak, यानी कि पीक पे वो, पीक पे वो बाइंग कर ले और बड़ा आदमी एग्जिट कर जाए, और बॉटम पे बड़ा आदमी खरीद ले और छोटा आदमी बेच दे। इसलिए 80% टाइम मार्केट वॉलेटाइल रहती है। तो अब सोचो, अगर मार्केट 80% टाइम वॉलेटाइल है या डाउन ट्रेंड में है, तो सबसे पहला तो पॉइंट आपको ये समझना जरूरी है कि 80% टाइम आपको मार्केट में एवरेज नहीं करना होता है। आपको एवरेज नहीं करना होता है, क्योंकि 80% टाइम वॉलेटाइल है। तो वॉलेटाइल का मतलब रेंज ऑफ प्राइस वही है, उसी रेंज ऑफ प्राइस में बार बार आप सिप लगाते रहते हो, चाहे म्यूचुअल फंड में चाहे शेयर में एवरेज करते रहते हो, वही रेंज ऑफ प्राइस में क्या फायदा? You end up investing lot of money in the same range of price. अगर आप सिप इन म्यूचुअल फंड करो ना हर महीने, तो आप चेक करोगे 80% टाइम आपका सेम रेंज ऑफ प्राइस में ही पैसा लगी जा रहा है, फायदा ही नहीं हुआ।
एंड इसमें भी एक और प्रॉब्लम है कि एवरेज में भी पता ही नहीं होता है कितना पैसा लगाना है। हम कई बार जैसे शेयर में लगाते हैं, चल दो लाख रुपए लगाते हैं, चल एक लाख रुपए लगाते हैं, और यहाँ पे हम सीख ही रहे हैं कि one by one twenty one by sixty one by thirty scientifically कैसे पोर्टफोलियो के हिसाब से। ऐसा थोड़ा ना होता है दो लाख रुपए लगा दे, फिर फिर नीचे आया, चल दो लाख रुपए और डाल दे, ऐसे करते करते डुबा लोगे अपना पोर्टफोलियो। और इसलिए जैसे जैसे आपकी prosperity with this knowledge journey जो हम Portfolio Education Services में सीख रहे हैं, आपको समझ आएगा कि 80% टाइम हमें मार्केट में आराम से बड़े बाहर खड़े होकर देखना होता है, बाइंग नहीं करनी होती। हाँ, इसी में ये इंपॉर्टेंट चीज हो सकती है कि अगर 80% टाइम मार्केट वॉलेटाइल है या डाउन में है तो शॉर्ट करना सीखो, और आने वाले समय में आप शॉर्ट करना सीखेंगे। जैसे कि अभी आप Portfolio Education Services में लेवल 1, 2 एंड 3 जो गोल्ड वर्जन है उसमें आप बाइंग जोन, सेलिंग जोन, कैसे मार्केट बिहेव कर रही है, ये आप सीख जाएँगे 12 से 15 महीने। इनफैक्ट मैं तो कहता हूं 6 महीने जिसने Portfolio Education Services गुजार लिया वक्त और साथ में प्रैक्टिस कर ली, कहीं नहीं छोड़ के जाओगे आप। आपको खुद अपनी आँखों से जोन्स समझ आएँगी, बाइंग जोन, सेलिंग जोन। खुद आपको अपनी आँखों से समझ आएगा कि कैसे मीडिया वाले कहाँ ट्रैप कर रहे हैं और कहाँ हम कैसे बच रहे हैं अपनी लर्निंग से। और अगर एक बार आपका ये कंटिन्यूशन बन गया तो जब आप लेवल 4 में आएँगे, 4 करके level 5 and onwards, total 9 levels जो लर्निंग है, जो over a period of time जैसे जैसे हम पैसा कमा भी रहे हैं और सीख भी रहे हैं, तो क्या दिक्कत है? अगर समय लग रहा है सीखने में तो पैसा कमा रहे हैं, अपना पोर्टफोलियो बिल्ड कर रहे हैं, सीख रहे हैं, तो साथ में सीखते सीखते उसी पैसे को थोड़ी बहुत नॉलेज में लगाना बेटर है। तो आपको लेवल 4 ऑनवर्ड समझ आएगा कि कैसे 80% टाइम हम मार्केट में शॉर्ट में पैसा कितना अच्छा बना सकते हैं। मोर ओवर जो बहुत वेरी Long Term वाले शेयर्स वाले जो गाइस होते हैं ना, जैसे मैंने बताया, वो इसलिए बच जाते हैं क्योंकि काफी जो छोटे-छोटे जो छोटे लोग होते हैं ना, 80% टाइम में वो निकल जाते हैं। एंड जैसे मैंने बताया कि हमारी जैसे इकोनॉमी ट्रांजिट कर रही है, उस ट्रांजिशन के हिसाब से हमें ये नॉलेज लेनी ही पड़ेगी। एंड स्पेशली ये रियलिटीज जब हम जान लेंगे with a bit of investment in our knowledge only, authentic knowledge only, तो आपके जो पोर्टफोलियो जो बड़े-बड़े रेड में होते हैं ना, या जो हर टाइम भाई आप एवरेज कर रहे होते हैं, या समझ ही नहीं आ रहा होता बाइंग जोन क्या है या सेलिंग जोन क्या है, या पूछ रहे होते हैं टिप्स दे दो, टिप्स दे दो, टिप्स दे दो किसी को, आप इंडिपेंडेंट बन जाएँगे।
एंड इसीलिए मैं कहता हूं हमेशा कि इस Portfolio Education Services में आप राइट साइड में पक्का होंगे, एक बार नहीं दस में से नौ बार होंगे। दस में से नौ बार आप ऑब्जर्व करेंगे जब मार्केट गिरने वाली होती है हम पहले ही एग्जिट कर लेते हैं, और जब मार्केट बढ़ने वाली होती है हम पहले ही अपनी बाइंग करना शुरू कर देते हैं। इसलिए मैं कहता हूं जब आप इस जर्नी में चलेंगे ना, आपको खुद दिखेगा बाइंग जोन, सेलिंग जोन, और दस में से नौ बार। एंड बट ऑब्वियस है, इस Portfolio Education Services में कई सीएक्सओज, कई सीनियर इंडस्ट्री के लोग जुड़े हुए हैं, कई हमारे सीएक्सओज नेक्स्ट मेंबर्स जुड़े हुए हैं, यानी कि वो बेस्ट से बेस्ट माइंड्स हैं, हर इंडस्ट्री के टॉप नॉच पोजीशंस पे हैं। तो अगर वो लोग इतने सालों से जुड़े हुए हैं, वो लोग अगर लर्निंग करके वाव कह रहे हैं, यानी कुछ तो होगा। तो अगर कुछ तो है तो मैं कहूंगा सीखने की एक बार कोशिश तो करो, छह महीने लगा के देखो, फिर बताओ मेरे को कि पीक्स एंड बॉटम्स चाहे ना आता हो, मगर बाइंग जोन सेलिंग जोन आता है, मार्केट कैसे बिहेव करेगी समझ आता है, और ऐसे ऐसे करके आपको खुद रियलिटी समझ आएगी। एंड जब आपको इतनी चीजें समझ आएंगी ना, तो आप खुद कहेंगे, जब सामने वाला सवाल करेगा ना कि सर क्या करना चाहिए मार्केट में, आप मुस्कुराएंगे और आप कहेंगे भाई सिखाने के लिए तेरे को एटलीस्ट तीन से छह महीने जुड़ना पड़ेगा Portfolio Education Services में। आई होप आपको ये समझ आया होगा। Thank you very much. नमस्कार है।